मानसून सत्र में सांसदों का निलंबन बदसूरत जारी है, जिससे विपक्ष के सांसदों का गुस्सा बढ़ता ही जा रहा है। ऐसे में जहां विपक्ष सदन के बाहर धरने पर बैठे हैं, तो वहीं अब विपक्ष ने एकजुट होकर Modi Sarkar की मुश्किलें बढ़ाने की नई रणनीति भी बना ली है, जिसका असर 2024 में पड़ सकता है। क्या है विपक्ष की रणनीति, देखिए ये रिपोर्ट।
18 जुलाई को संसद के मानसून सत्र की शुरुआत हुई और सत्र के पहले दिन से ही सरकार के खिलाफ विपक्ष का हल्ला बोल जारी है। विपक्ष लगातार महंगाई, बेरोजगारी, जीएसटी जैसे तमाम मुद्दों पर संसद में चर्चा चाहता है, लेकिन चर्चा नहीं हो रही है। ऐसे में विपक्ष को सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन करना पड़ रहा है, लेकिन विपक्ष की आवाज को सुनने के बजाय और उनकी मांग पूरी करने की बजाय विपक्षी सांसदों को निलंबित किया जा रहा है और अब तक दोनों सदनों से सत्ताईस सांसद निलंबित किए जा चुके हैं। ऐसे में विपक्ष के निलंबित सांसद अब संसद के बाहर ही 50 घंटे के लिए धरने पर बैठ गए हैं। अब इसी बीच विपक्ष Modi Sarkar के इस रवैये के खिलाफ एकजुट हो गया है और एक प्लान तैयार किया है और इसके लिए तेलंगाना के सीएम और टीआरएस चीफ के चंद्रशेखर राव, डीएमके, आप, जेडीएस और दक्षिण भारत के कांग्रेसी सांसदों से संपर्क कर रहे हैं। टीआरएस सांसद रविचंद्र बड्डीराजू ने बताया कि जिस तरह से Modi Sarkar विपक्ष की आवाज को कुचलकर लोकतंत्र की हत्या कर रही है, उसके विरोध में दक्षिण भारत के ज्यादातर विपक्षी दलों के सांसद स्पीकर और सभापति से ये आग्रह करने का विचार कर रहे हैं कि उन्हें सत्रहवीं LokSabha तक के लिए ही सस्पेंड कर दिया जाए। बता दें कि राज्यसभा के 23 और LokSabha के 4 सांसदों को सदन में हंगामे के कारण निलंबित कर दिया गया है। ऐसे में विपक्ष का गुस्सा फूट पड़ा, जिसके बाद विपक्ष ने सरकार के खिलाफ ये रणनीति बनाई है। विपक्ष का कहना है कि सरकार सदन में विपक्ष को कठपुतली की तरह रखना चाहती है, हम ये नहीं होने देंगे। हर सत्र में हमें सस्पेंड किया जाए, इससे बेहतर है कि पूरे सत्र के लिए ही सस्पेंड कर दें या फिर पूरा विपक्ष ही एक साथ सत्रहवीं LokSabha से इस्तीफा दे दे। और ऐसा करके विपक्ष 2024 चुनाव के लिए मोर्चा तैयार कर रहा है। गौरतलब है कि bjp अब दक्षिण राज्यों में खुद को मजबूत करने में लगी हुई है, लेकिन वहां उसकी स्थिति कमजोर है, क्योंकि LokSabha की कुल 130 सीटों में से bjp के पास मात्र उनतीस सीटें हैं। लेकिन विपक्ष ऐसा करके bjp को दक्षिण में और ज्यादा कमजोर करना चाहता है। इससे bjp के हाथ से कर्नाटक के जाने की भी उम्मीद ज्यादा बढ़ जाएगी। यानी विपक्ष आज के दाव से 2024 में bjp को पस्त करने की रणनीति बना रहा है। dblive ki report.